Welcome students, कैसे हैं आप सभी लोग। आपका अपने चैनल quicksmarttips में बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि इस समय हम CTET Science के Previous Year paper solution देख रहे हैं, तो उसी सीरीज़ को कंटिन्यू करते हुए आज हम सीटेट फरवरी 2015 का साइंस paper solution देखेंगे और डिटेल में उसको समझने की कोशिश करेंगे। नोट्स के लिए, पेडागॉजी के लिए, टॉपिक की पूरी सीरीज़ के लिए वो सारी वीडियोज़ भी आप देख सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सभी का लिंक है। बाकी pdf फाइल के लिए आप हमसे telegram पर भी जुड़ सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज की क्लास और देखते हैं Ctet Science February 2015 का paper solution. पहला क्वेश्चन है, which one of the following planet has no natural satellite of it own. निम्नलिखित ग्रहों में से किसका अपना कोई प्राकृतिक उपग्रह नहीं है। तो हमारे दो प्लैनेट ऐसे हैं, तो हमें एक पूछा है यहाँ पर, तो ऑप्शन नंबर सेकंड यहाँ पर बिल्कुल सही होगा। वीनस जो हमारा शुक्र होता है और साथ में जो मरकरी होता है, जो बुध होता है, इन दोनों के कोई भी अपने नेचुरल सैटेलाइट नहीं है। बाकी सभी प्लैनेट के अपने कोई ना कोई नेचुरल सैटेलाइट या उपग्रह ज़रूर हैं। जैसे पृथ्वी है तो उसका एक उपग्रह है, एक नेचुरल सैटेलाइट है मून। ऐसी जो मार्स है उसके दो नेचुरल सैटेलाइट हैं, फोबोस और डीमोस। एक क्वेश्चन ये बन सकता है सबसे ज़्यादा नेचुरल सैटेलाइट किसके हैं, तो वो सैटर्न के हैं, 82 हैं। और उसके बाद आपका जुपिटर आता है 79। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सेकंड बिल्कुल सही है। Next question, question number 2, an object is vibrating at 5000 hertz, the time period of the sound produce is. कोई वस्तु 5000 हर्ट्ज पर कंपन कर रही है, उत्पन्न ध्वनि का आवृत काल बताना है। और ये सीटेट का बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आने वाले सीटेट में इस तरह का क्वेश्चन आने का बहुत ज़्यादा चांस है। और मैंने एक ही फॉर्मूला आपको याद करने के लिए बोला है कि फ्रिक्वेंसी जो होती है वो दोलन ऑसिलेशन बटे समय होती है, आवृत काल होती है, टाइम होती है। और फ्रिक्वेंसी को हम हिंदी में आवृत्ति बोलते हैं। तो बस एक फॉर्मूला याद रखना है, आवृत्ति इज इक्वल टू दोलन बटे समय, ऑसिलेशन अपॉन टाइम। ऑसिलेशन दोलन की तो यहाँ पर कोई बात ही नहीं हुई है, तो फ्रीक्वेंसी हो जाएगी वन अपॉन टाइम पीरियड। या फिर मैं इस फॉर्मूले को थोड़ा सा चेंज भी कर सकती हूँ, टाइम पीरियड जो हमारा आवृत काल है वो भी वन अपॉन फ्रीक्वेंसी हो जाएगा, वन अपॉन आपकी आवृत्ति हो जाएगी। तो आवृत्ति अब हमें यहाँ पर दी है, फ्रीक्वेंसी कितनी है, 5000 हर्ट्ज है। तो इस तरह का हमें देखना है कि किस ऑप्शन में बैठेगा। देखिए अगर मैं पहले ऑप्शन की बात करूँ तो ये हो जाएगा आपका 5 अपॉन, जब पॉइंट हटेंगे तो नीचे 1000 हो जाएगा, और ये कटने के बाद फाइव टू जा टेन, वन अपॉन टू हंड्रेड हो जाएगा। जबकि हमें कितना टाइम पीरियड लेकर आना है, वन अपॉन फाइव थाउजेंड लेके आना है। अब अगर मैं ऐसी सेकंड ऑप्शन की बात करूं तो जब मैं इसको खोलूंगी तो ये 2 और ये 4 पॉइंट्स हैं यहाँ पर, जब ये हटेंगे तो नीचे कितना आ जाएगा आपका 10,000 हो जाएगा। और जब मैं इसे कट करूँगी टू वन जा टू, टू फाइव जा टेन, तो ये आपका कितना बन जाएगा, वन अपॉन फाइव थाउजेंड ही बन जाएगा। और ये उसी टाइम पीरियड के बराबर होगा जो हमें निकालना है। तो ऑप्शन नंबर सेकंड यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा।
Next question, question number three, select the correct statement regarding rods and cones in the human eye. मानव नेत्र में शलाकाओं और शंकुओं के विषय में हमें सही कथन का चयन करना है। देखिए जो शलाकाएं और शंकु होते हैं ना, ये दो प्रकार के सेल होते हैं, रॉड्स और कोन्स। ये हमारी रेटिना के अंदर होते हैं, दृष्टि पटल के अंदर होते हैं, जो हमें देखने में मदद करते हैं। ये जो रॉड सेल होते हैं ना, ये जो शलाकाएँ होती हैं, ये हमें रात के समय मदद करते हैं। रात में जो डिम लाइट होती है, मंद प्रकाश होता है, उसको देखने में, ब्लैक एंड वाइट लाइट को देखने में रात में हमारे रॉड सेल काम करते हैं, शलाकाएं काम करती हैं। और जब हमें तेज़ प्रकाश देखना होता है, तीव्र प्रकाश देखना होता है, ज़्यादा प्रकाश देखना होता है दिन के समय, तो उस समय हमारे, उस समय हमारे कोन सेल एक्टिवेट होते हैं, शंकु हमारे एक्टिवेट होते हैं और वो हमारे तेज़ प्रकाश को भी देख पाते हैं, साथ में कलर लाइट को भी देख पाते हैं। विभिन्न प्रकार के जो रंग होते हैं उनको भी अनुभूति करते हैं, उनको भी सेंस करते हैं। तो याद रखिए कौन हमारे कलर वगैरह और डे में जो तेज़ वाली लाइट आती है उसके लिए होते हैं, और जो रॉड होते हैं वो याद रखिए रात में डिम लाइट के लिए होते हैं। जैसे घर में जो रॉड लगाई जाती हैं वो अंधेरे में रोशनी करने के लिए, सेम ऐसे ही आप याद रखिए अंधेरे में थोड़ा सा ब्लैक एंड वाइट देखने के लिए हमारे रॉड सेल काम करते हैं जो हमारी रेटिना में होते हैं। तो हमारा सही कथन यहाँ पर जो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सेकंड हो जाएगा। देखिए जो कोन्स होती हैं वो सेंसिबल टू डिम लाइट नहीं होती, वो किसकी तरफ सेंसिबल होती हैं, वो ब्राइट लाइट की तरफ सेंसिबल होती हैं। तो ऑप्शन नंबर सेकंड यहाँ पर सही है। शंकु जो होते हैं वो तीव्र प्रकाश के लिए सुग्राही होते हैं, बाकी रॉड कैन सेंस कलर नहीं, क्योंकि रात में खाली ब्लैक एंड वाइट देखती हैं तो ये कलर को सेंस नहीं कर सकती, विभिन्न वर्गों के रंगों की अनुभूति ये नहीं कर सकती। Rods are sensible to bright light नहीं, रॉड्स किसकी प्रति सेंसिबल होती हैं, ये सुग्राही होती हैं डिम लाइट के प्रति, मंद प्रकाश के प्रति। तो ये बात भी गलत है, तो ऑप्शन नंबर सेकंड या बी यहाँ पर बिल्कुल सही है। Next question, question number four, consider the following term. निम्नलिखित पदों पर विचार कीजिए और बताइए अर्थक्वेक से, भूकंप से क्या हो सकता है। देखिए जब भूकंप आता है तो वो ज़मीन को हिलाता है, जिससे हमारा लैंडस्लाइड हो सकता है, भूस्खलन हो सकता है, हमारी सुनामी आ सकती है, क्योंकि वो समुद्र ज़मीन से ही अटैच होता है, तो सुनामी भी आ सकती है, बाढ़ भी आ सकती है, फ्लड भी आ सकता है। तो बी डी ई यहाँ पर सही हो जाएगा, जो कि हमारा पहले ऑप्शन में है, यही यहाँ पर सही होगा। बाकी जब भूकंप आता है तो उससे लाइटनिंग नहीं होती, क्योंकि वो बादलों में होती है, ऐसे ही वहाँ पर थंडरिंग नहीं होती, गर्जन नहीं होती, वो भी आपकी बादलों में होती है। तो बी डी और ई सही होगा, जो हमारा फर्स्ट ऑप्शन में है। Next question, question number five, given below is a list of edible plant. नीचे खाद्य पौधों की एक सूची दी गई है, banana, pumpkin, lady finger, brinjal, केला, कद्दू, भिंडी, बैंगन। Which pair of plant has two or more edible part. किन पौधों के दो या दो से अधिक खाद्य भाग हैं, ये हमने प्रैक्टिस सेट में भी किया है। बनाना जो होता है, केला जो होता है, उसके हम फ्रूट को भी खाते हैं, फल को भी खाते हैं, हम उसके फूल को भी खाते हैं, फ्लावर को भी खाते हैं, और साथ में हम उसके तने, हम उसके स्टेम को भी खाते हैं। तो यहाँ पर दो से अधिक हो जाएंगे आपके केले के।
सेम ऐसे कद्दू के जो होते हैं, जो हमारा पंपकिन होता है, उसके भी हम दो चीज़ें खाते हैं। एक तो हम फ्रूट खाते ही खाते हैं और साथ में हम उसका फ्लावर भी खाते हैं, फूल भी खाते हैं, ठीक है, तो ये भी सही हो जाएगा। लेकिन जो लेडी फिंगर है ना, जो भिंडी है, खाली उसका फ्रूट खाया जाता है, फल खाया जाता है और कोई भाग नहीं खाया जाता, बाकी सभी चीज़ें उसमें जहरीली होती हैं। सेम ऐसी जो ब्रिंजल है, बैंगन है, उसमें भी खाली उसका फ्रूट ही खाया जाता है, बाकी कोई अदर पार्ट नहीं खाया जाता। तो फर्स्ट और सेकंड में दो या दो से अधिक खाद्य भाग हैं, तो ऐसा हमारा पहले ही ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर ए, और यही यहाँ पर सही है। Next question, question number six, which one of the following set is the combination of organ of human digestive system that do not carry out any digestive function. निम्नलिखित में से मानव पाचन तंत्र के भागों के संयोजन का वह कौन सा समुच्चय है जो कोई पाचन कार्य नहीं करता। देखिए डाइजेस्टिव सिस्टम में तो आता है लेकिन कोई भी डाइजेस्टिव फंक्शन, पाचन कार्य नहीं करता। देखिए जो हमारी इसोफेगस होती है, ग्रासिका होती है, इसका काम हमारा जो माउथ है वहाँ से हमारे जो भोजन है, फूड है, उसको पुश करना होता है, धकेलना होता है हमारे स्टमक तक। यहाँ पर कोई भी डाइजेस्टिव फंक्शन नहीं होता, तो ग्रासिका तो हो जाएगा। ऐसे ही जो लार्ज इंटेस्टाइन है, वृद्धांत है, बड़ी आंत है, वहाँ पर भी कोई भी डाइजेस्टिव फंक्शन नहीं होता। वो जो हमारा वेस्ट, जो हमारा अनडाइजेस्टेड फूड है, उसमें से वाटर और सॉल्ट को अलग करता है, तो यहाँ पर भी डाइजेस्टिव फंक्शन नहीं होता। ऐसी जो रेक्टम होता है, जहाँ से जो वेस्ट मटेरियल है वो बॉडी से बाहर निकल जाता है, वहाँ भी कोई डाइजेस्टिव फंक्शन नहीं होता। बाकी जो वकल कैविटी यहाँ पर दिया है, मुख गुहिका तीनों ऑप्शन में दिया है, यहाँ पर डाइजेस्टिव फंक्शन होता है। जो वकल कैविटी होती है वो हमारा मुंह ही होता है और वहाँ पर हमारा जो भोजन है वो छोटे-छोटे हिस्सों में टूट जाता है और सलाइवा की मदद से वो जो है स्टार्च से आपका शुगर में बदलना शुरू हो जाता है। तो डाइजेस्टिव फंक्शन आपके मुंह में शुरू हो जाता है। बाकी जो डाइजेस्टिव फंक्शन में कार्य नहीं करते वो आपके ईसोफेगस, लार्ज इंटेस्टाइन और रेक्टम हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर बिल्कुल सही है। Next question, question number seven, read the following statement with reference to villi of small intestine. जो हमारी छोटी आंत है, क्षुद्रांत है, उसमें जो दीर्घ रोम होते हैं उनके विषय में कुछ कथन दिए हैं जिनको पढ़कर हमें बताना है। Identify those statement which enable the villi to absorb the digested food. पाचित भोजन के अवशोषण में क्या मदद करता है विली, उसके विषय में दीर्घ रोम क्या मदद करता है उसके विषय में हमें बताना है। देखिए जो दीर्घ रोम होते हैं, जो विली होती हैं, वो स्मॉल फिंगर लाइक प्रोजेक्शन होते हैं, उंगली के समान उभरी हुई संरचनाएं होती हैं जो हमारी छोटी आंत में होती हैं, स्मॉल इंटेस्टाइन में होती हैं। अब देखिए स्मॉल इंटेस्टाइन में क्या होता है, भोजन आपका सारा पच जाता है, पाचित हो जाता है, और जो पाचित भोजन से अमीनो एसिड हैं, फैटी एसिड हैं, ग्लिसरॉल हैं, उन सब का अवशोषण होता है कहाँ पर, आपका विली के अंदर, दीर्घ रोम के अंदर। वहाँ पर उनका अवशोषण होने के बाद, एब्जॉर्प्शन होने के बाद वहाँ पर फिर उनका एसिमिलेशन होता है, स्वांगीकरण होता है। कहने का मतलब जब स्मॉल इंटेस्टाइन से पाचित भोजन, पाचित जो तत्व हैं, पोषक तत्व हैं, न्यूट्रिएंट्स हैं, उनको जब विली ने, दीर्घ रोमों ने एब्जॉर्ब कर लिया, उसके बाद वो हमारी ब्लड वेसल से कनेक्टेड होती है, उनका जाल वहाँ पर फैला होता है और वो उस पाचित भोजन को जो हमारी अमीनो एसिड हैं, इन सबको हमारे ब्लड वेसल के थ्रू पास कर देती हैं, जो हमारे शरीर के अन्य भागों तक पहुँच जाते हैं। तो यहाँ पर एब्जॉर्प्शन भी होता है और साथ में एसिमिलेशन होता है, स्वांगीकरण होता है। स्वांगीकरण क्या होता है? जब हमारा जो पाचित पोषक तत्व हैं, जब वो ब्लड वेसल्स के थ्रू हमारे शरीर में जाते हैं तो वो आपका एसिमिलेशन होता है। और यही काम होता है आपका विली का, दीर्घ रोम का, छोटी आंत में भोजन को जो पोषक तत्व हैं, पाचित भोजन है, उसको एब्जॉर्ब करती हैं और साथ में उसका एसिमिलेशन करती हैं। तो they have thin wall, जी हाँ, उनकी पतली भित्तियाँ होती हैं और उनमें जो रुधिर वाहिकों का जाल फैला होता है, they have a network of thin and small blood vessel close to the surface, जी हाँ, उन्हीं के माध्यम से तो वो एसिमिलेशन करती हैं। ये बात बिल्कुल सही है। They have finger like projection, जी हाँ, उंगली के समान उभरी संरचनाएँ होती हैं और हमने नोट्स में इसके बारे में बहुत अच्छे से पढ़ा है। तो ये तीनों पाचित भोजन के अवशोषण में मदद करते हैं, उसको अवशोषित करते हैं। बाकी they have small pores through which food can easily pass, यहाँ पर फूड के पास होने की कोई बात नहीं होती क्योंकि फूड तो यहाँ पर रहता ही नहीं है, वो तो पाचित हो जाता है और पाचित होने के बाद वो amino acid, fatty acid, glycerol और बहुत सी चीज़ों में परिवर्तित हो जाता है। तो ये नहीं होगा, ए बी सी सही होंगे, तो ऑप्शन नंबर सेकंड ही यहाँ पर होगा, जिसके थ्रू जो पाचित भोजन है वो अवशोषित होता है और उसके बाद उसका एसिमिलेशन हो जाता है। Next question, question number eight, select from the following a set of ruminants. निम्नलिखित जंतुओं में से रोमनथी जंतुओं का समुच्चय यहाँ पर हमें चुनना है। देखिए जो रूमिनेंट्स होते हैं वो एनिमल होते हैं जो अपने भोजन को, अपने फूड को एक बार अपने स्टमक पेट में ले जाते हैं और उसके बाद फिर उसको वापस लाते हैं, ब्रिंग it back and फिर उसको च्यू करते हैं, चबाते हैं, तो वो आपके रूमिनेंट होते हैं, रोमनथी होते हैं। तो यहाँ पर बफेलो, काउ और डियर ऐसे होंगे। बफेलो, काउ और डियर क्या करते हैं, भोजन को, फूड को ले जाते हैं और उसको वापस लाते हैं और फिर उसको च्यू करते हैं, चबाते हैं। बाकी डॉग और कैट इसके अंदर नहीं आएँगे और तीनों बचे हुए ऑप्शन में डॉग या कैट वगैरह दे रखा है, तो ऑप्शन नंबर वन ही यहाँ पर बिल्कुल सही है। Next question, question number nine, sometime after doing physical work we get muscle cramp, this result due to. कभी कभी शारीरिक कार्य करने के पश्चात हमारी पेशियों में क्रैम्प आते हैं, ऐसा होने का कारण है। देखिए जब हम ज़्यादा वर्कआउट करते हैं तो हमारी सांस फूलने लगती है और जितना ऑक्सीजन हमें चाहिए होता है वो मिल नहीं पाता, जिससे जो ग्लूकोज है वो आपका कार्बन डाइऑक्साइड और आपका जो एनर्जी मिलने वाली होती है उसमें ब्रेकडाउन नहीं होता। उस केस में जो ग्लूकोज है वो बिना ऑक्सीजन की प्रेजेंस में आपका लैक्टिक एसिड में परिवर्तित होने लगता है। ये बात आपको याद रखनी है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर बिल्कुल सही होगा। Conversion of pyruvate to lactic acid, ये आपकी ग्लूकोज की ही फॉर्म होती है, याद रखिए पायरुवेट। तो पायरुवेट का लैक्टिक एसिड में बदलना या ग्लूकोज लैक्टिक एसिड में बदलने लगता है, क्यों? क्योंकि ऑक्सीजन नहीं मिल पाता, जिसकी वजह से कन्वर्जन जो है वो ऐसा हो जाता है। तो ऑप्शन नंबर सी वहाँ पर बिल्कुल सही है। बाकी नॉन कन्वर्जन की तो कोई बात ही नहीं है, पायरुवेट आपका एल्कोहल में नहीं बदलता, तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही है। Next question, question number ten, which one of the following shows the correct sequence of the path of urine in the human excretory system.
और इसको हमने काफ़ी बार करा है और ये इंपॉर्टेंट भी है। किडनी सबसे पहले ब्लड को फिल्टर करती है और जो टॉक्सिक वेस्ट होता है उसको यूरिन की फॉर्म में हमारे यूरेटर्स ट्यूब के माध्यम से उसको बाहर निकालती हैं और वो आके स्टोर हो जाता है आपका कहाँ, यूरिनरी ब्लैडर में, और उसके बाद जो आपका यूरिन है वो यूरेथ्रा के माध्यम से बाहर निकल जाता है। तो सही सीक्वेंस होगा, सबसे पहले किडनी, फिर यूरेटर्स ट्यूब के माध्यम से वो यूरिनरी ब्लैडर में पहुँचता है, वहाँ जाकर स्टोर होता है यूरिन, और फिर यूरेथ्रा के माध्यम से यूरिन जो है वो बाहर निकल जाता है। तो ऑप्शन नंबर फोर यहाँ पर सही है। Next question, question number 11, a bus cover the first 10 kilometre of its journey at an average speed of 40 kilometre per hour and the remaining 45 kilometre at an average speed of 60 kilometre per hour. The average speed of the bus for it total journey is. कोई बस अपनी यात्रा की पहली 10 किलोमीटर की दूरी तो 40 किलोमीटर प्रति घंटा की औसत चाल से और शेष जो उसकी 45 किलोमीटर की दूरी है उसको 60 किलोमीटर प्रति घंटा की औसत चाल से तय करती है। तो हमें पूरी एवरेज स्पीड बतानी है और ये क्वेश्चन हमने पहले भी करा है। देखिए एवरेज स्पीड क्या होगी, total distance upon total time. Total distance कितना हो जाएगा, शुरू में 10 किलोमीटर चली है और फिर बाद में उसने शेष 45 किलोमीटर कवर करे हैं, तो टोटल डिस्टेंस तो आपका 45 प्लस 10 कितना हो जाएगा, 55 हो जाएगा। अब टोटल टाइम कितना होगा, देखिए टाइम क्या होता है, दूरी बटे आपका चाल हो जाएगा। तो पहले वाले केस में कितना टाइम होगा, उसमें दूरी हुई 10 और उसको स्पीड, उसकी स्पीड कितनी थी, 40 थी, तो टाइम क्या हो जाएगा, टेन अपॉन फोर्टी। सेम ऐसे ही अगले वाले के लिए समय क्या हो जाएगा, दूरी बटे चाल, तो वो हो जाएगा आपका 45 अपॉन सिक्सटी, क्योंकि, अ, जो दूरी है वो 45 है और जो स्पीड है वो आपकी 60 है। यहाँ पर ये 0 से 0 कट गया, फाइव, अ, सॉरी 15 से कर लेंगे, फिफ्टीन थ्री ज़ा फोर्टी फाइव और फिफ्टीन फोर ज़ा सिक्सटी, तो ये कितना हो जाएगा one upon four plus three upon four, और जब मैं एलसीएम लूँगी तो नीचे तो 4 ही रहेगा और ये थ्री प्लस वन कितना हो जाएगा, 4 हो जाएगा, और 4 और 4 कट जाएगा तो नीचे तो आपका 1 आ जाएगा टाइम पूरा टोटल, और ऊपर 55 ही रह जाएगा। तो इसलिए आपकी एवरेज स्पीड कितनी हो जाएगी, 55 किलोमीटर पर आवर हो जाएगी। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर बिल्कुल सही है। Next question, question number 12, which one of the following can be used to form a virtual and magnified image of an object. किसी वस्तु का आभासी एवं विवर्धित छवि बनाने के लिए निम्नलिखित में से किसका उपयोग किया जाता है। देखिए जब हमें इमेज को मैग्नीफाइड करना होता है, बड़ा करना होता है, तो वो हम कॉनकेव मिरर से भी कर सकते हैं और कॉन्वेक्स लेंस से भी कर सकते हैं। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर बिल्कुल सही होगा। अवतल दर्पण और उत्तल लेंस, इन दोनों में ही जब हम पास जाते हैं तो इमेज आपकी वर्चुअल भी बन जाती है और साथ में वो मैग्नीफाइड भी होती है। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर बिल्कुल सही है। Next question, question number 13, polio is caused by. Polio का कारण क्या है? यहाँ पर सीधा सा आंसर होगा, पोलियो जो है वो वायरस से होता है, विषाणु से होता है। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर बिल्कुल सही है। Next question, question number 14, the common characteristic properties of plastic are. Plastic का सामान्य विशिष्ट गुण है। देखिए जहाँ पर भी गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी या गुड कंडक्टर ऑफ हीट की बात आ जाए तो वो प्लास्टिक के गुण नहीं होते, तो इस तरह के ऑप्शन यहाँ से बाहर हो जाएँगे। पहले ऑप्शन में भी ऐसा लिखा है, यहाँ पर भी लिखा है गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी।
आपको आसानी से पता है कि जो विद्युत का चालक है वो प्लास्टिक नहीं होती, तो ये ऑप्शन तो बाहर है। सेम ऐसे गुड कंडक्टर ऑफ हीट, ना ही ये हीट का अच्छा चालक होती है, तो ये भी बाहर है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी ही बिल्कुल सही होगा। ये टिकाऊ होती है, ड्यूरेबल होती है, लाइट इन वेट होती है, हल्की होती है वजन में, और साथ में ये नॉन रिएक्टिव होती है, अनअभिक्रियाशील होती है, ये बात भी सही है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर बिल्कुल सही है। Next question, question number 15, which of the following are the part of nucleus of cell. निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से कोशिका के केंद्रक के भाग हैं, ये हमें बताना है। और ये भी हमने बहुत अच्छे से पढ़ा है, जो क्रोमोसोम होते हैं, जो जीन होते हैं और जो न्यूक्लियोल्स होते हैं, ये सारे के सारे आपके न्यूक्लियस के अंदर होते हैं। जो न्यूक्लियोल होते हैं इनके अंदर प्रोटीन, डीएनए, आरएनए होते हैं। जीन जो है वो सबसे छोटी इकाई होती है आपकी न्यूक्लियस की, और इसमें क्रोमोसोम भी होते हैं, तो ये तीनों होते हैं। राइबोसोम जो होते हैं वो न्यूक्लियस के अंदर नहीं होते, तो ए बी सी जो कि हमारे सेकंड ऑप्शन में है, यही यहाँ पर बिल्कुल सही है। Next question, question number 16, in human being correct sequence of event during reproduction is. मानवों में जनन की अवधि की घटनाओं का सही क्रम हमें यहाँ पर बताना है। सबसे पहले गैमेट का फॉर्मेशन होता है, युग्मक बनना होता है, मेल गैमेट होता है स्पर्म, फीमेल गैमेट होता है ओवम, और उन्हीं का जो फ्यूजन होता है वो आपका फर्टिलाइजेशन कहलाता है, निषेचन कहलाता है। और उस फर्टिलाइजेशन के बाद जो बनता है वो होता है आपका जाइगोट, युग्मनज, और वही युग्मनज आगे चल के आपका एम्ब्रियो में बन जाता है, भ्रूण में बन जाता है, मल्टी सेलुलर हो जाता है। तो ऑप्शन नंबर 4 यहाँ पर बिल्कुल सही है, यही सही सीक्वेंस में है। Next question, question number 18, an object of mass 6 KG, एक कोई 6 केजी का द्रव्यमान वाला एक पिंड है, is sliding on a frictionless horizontal surface with a uniform speed of 3 metre per second, और वो घर्षण रहित एक पृष्ठ पर, सरफेस पर चल रहा है, किस चाल से? 3 मीटर पर सेकेंड की एक समान चाल से चलता जा रहा है। अब यहाँ पर ध्यान रखना है फ्रिक्शनलेस, जब कोई चीज़ फ्रिक्शनलेस होती है, घर्षण रहित पोजीशन में होगी और वो चल रही है तो वो हमेशा उसी स्पीड से चलती रहेगी, आपको कोई एक्स्ट्रा फोर्स लगाने की ज़रूरत नहीं है। इसके बारे में हमने पहले भी बात की है। The force required to keep the object moving at the same speed along the same straight line is, इस पिंड को इसी चाल से इसी सरल रेखा में गति करने के लिए आवश्यक बल कितना चाहिए होगा, कितनी फोर्स चाहिए होगी? तो क्योंकि ये फ्रिक्शन लेस है, फ्रिक्शन लेस में आपको फोर्स लगाने की ज़रूरत ही नहीं है, जिस स्पीड से वो चल रहा है हमेशा उसी स्पीड से वो चलता रहेगा। तो यहाँ पर 0 न्यूटन की फोर्स लगानी होगी, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही होगा। वैसे भी यहाँ पर यूनिफॉर्म स्पीड है और जब यूनिफॉर्म स्पीड होती है तो आपका एसिलरेशन जो त्वरण होता है वो आपका ज़ीरो हो जाता है। तो फोर्स का फॉर्मूला क्या होता है आपका मास इंटू एसिलरेशन होता है। तो एसिलरेशन त्वरण तो यहाँ पर वैसे भी ज़ीरो हो जाएगा क्योंकि यूनिफॉर्म स्पीड है, तो फोर्स तो आपको यहाँ पर ज़ीरो लगानी पड़ेगी, ज़ीरो न्यूटन यहाँ पर फोर्स हो जाएगी, ऑप्शन नंबर सी। आप याद रखिए फोर्स का जो एसआई यूनिट होता है वो आपका न्यूटन भी होता है और साथ में केजी मीटर पर सेकेंड स्क्वायर भी इसका मात्रक होता है, एसआई यूनिट होता है।
Next question, question number 19, which one of the following elements must be available in sufficient quantity in the water of a pond in which tadpoles are growing. जिस तालाब के तल में टैडपोल वृद्धि कर रहे हैं उस जल में निम्नलिखित में से किस तत्व की पर्याप्त मात्रा उपलब्ध होनी चाहिए। टैडपोल जो होते हैं वो फ्रॉग के बच्चे होते हैं, जब वो ग्रो कर रहे होते हैं तो क्या पानी में होना चाहिए। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर बिल्कुल सही होगा, आयोडीन। और इसको हमने काफ़ी बार किया और सीटेट का बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि थायराइड ग्लैंड से जो थायरोक्सिन निकलता है वो उनकी ग्रोथ में मदद करता है और आयोडीन उसमें उनकी हेल्प करता है। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर सही है। Next question, question number 20, tartaric अम्ल पाया जाता है, tartaric acid is found in. देखिए जो नींबू होते हैं, लेमन्स होते हैं, उनमें आपका सिट्रिक एसिड होता है। सेम ऐसी आंवला जो होता है उसमें भी आपका सिट्रिक एसिड होता है। कच्चे आम और अंगूरों में आपका अनराइप मैंगो और ग्रेप्स में आपका टार्ट्रिक एसिड होता है। तो सी और डी दोनों में टार्ट्रिक एसिड होगा, ऐसा हमारा ऑप्शन नंबर सेकंड में है। तो यही हमारा आंसर है। तो ये थे हमारे फरवरी 2015 के कंटेंट या टॉपिक के 20 क्वेश्चन। उसके अलावा जो 10 क्वेश्चन आपके साइंस पेडागॉजी के आते हैं उनको मैंने डिटेल में सॉल्व करके समझाया है आपकी पेडागॉजी स्पेशल सीरीज़ 12 में। एंड स्क्रीन पर भी लिंक है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक है, तो आप पेडागॉजी की सीरीज़ को भी हैंड टू हैंड देखें, revision hand to hand complete हो जाएगा। वीडियो अच्छी लगी है तो सबको लाइक ज़रूर करना है, शेयर सबसे ज़्यादा करना है, सब्सक्राइब भी ज़रूर करें और इसी तरह हमारे साथ जुड़े रहें।